Good evening बच्चों, आज हम प्रश्नावली 4.6 के साथ यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। यहाँ पर कुछ सवाल हैं, उनको हल करने की कोशिश करेंगे। चलो देखते हैं पहला प्रश्न क्या कहता है। और यहाँ पर पहला प्रश्न ये है, संलग्न आकृति को देखकर जो आकृति दी हुई है ना उसको देखना है। देखने के बाद यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, उनको हल करना। अब ये देखो प्रश्न नंबर 1 में ए क्या कहता है कि वृत्त का केंद्र। अब देखो आकृति को देखना है और वृत्त का केंद्र बताना। तो आप सबको पता है कि कोई वृत्त होता है तो केंद्र हमेशा उसके कहाँ पर होता है, बीचों बीच होता है। और जिसको किससे अंकित किया हुआ है, ओ से। तो यहाँ पर लिख दें वृत्त का केंद्र क्या है, केंद्र, यहाँ पर केंद्र क्या होगा, ओ। ओ। केवल हमारे को इतना ही आंसर लिखना है, केवल ये जो दिया हुआ है ना उसका ही आंसर लिखना। अब देखो तीन त्रिज्याएं, तीन त्रिज्याएं देखो, त्रिज्या हमेशा वृत्त के केंद्र से जो परिधि होती है ना वहाँ उसकी बीच की दूरी होती है। अब देखो ओ से लेकर ए, ओ से लेकर बी और ओ से लेकर सी, ये इसकी क्या हो गई, त्रिज्याएं हो गई। तो यहाँ पर तीन त्रिज्याएं हैं और कौन कौन सी है, ओ ए एक है, ओ बी और एक क्या है, ओ सी। आपको पहले बता दूं कि त्रिज्या वो होती है जो केंद्र से परिधि तक की जो दूरी होती है ना वो त्रिज्या होती है। अब ये देखो एक व्यास, व्यास होता है त्रिज्या का 2 गुना व्यास होता है, लेकिन त्रिज्या हमेशा सीधी होनी चाहिए। अब ये देखो त्रिज्या ये भी है, इसको और इसको मिला के व्यास नहीं बनेगा, जबकि ये देखो ए से लेकर सी तक जो दूरी होती है केंद्र से होते हुए, यदि कोई त्रिज्या दो बार, जैसे ये केंद्र है, केंद्र से सी तक की हो गई और एक केंद्र से ए तक की हो गई, तो ये दोनों को मिला के क्या हो गया, एक व्यास हो गया। तो उस व्यास को कहेंगे ए सी। ए सी के द्वारा डिनोट किया गया है व्यास को। हमेशा ध्यान रखना त्रिज्या होती है व्यास की आधी होती है। अब ये देखो एक जीवा, जीवा ये होती है वृत्त के किसी भी परिधि के किसी भी बिंदु से लेकर परिधि के दूसरी छोर तक जो रेखा खींची जाती है उसे क्या कहते हैं, जीवा कहते हैं। अब ये देखो एक जीवा है कौन सी, ई और डी। केवल यहाँ पर जीवा ही लिखना, कौन सी है, ई और डी। अभ्यंतर मैंने पहले ही बता दिया कि अभ्यंतर का अर्थ होता है अंदर की तरफ में दो बिंदु बताओ। अब ये देखो ये वृत्त है ना, इसके अंदर देखो, देखो इसकी परिधि पर है ना सी है, डी है, ई है, ए है और बी है। ये तो अंदर है नहीं, इसकी परिधि पे है। बात करें पॉइंट क्यू की, ये बाहर है, तो अंदर दो ही बिंदु रह गए, एक तो ओ है और एक पी है। तो यहाँ पर दो बिंदु कौन कौन से हो गए, एक तो ओ और पी। पी। अब ये देखो बहिर्भाग में, बहिर्भाग का अर्थ होता है बाहर की तरफ, बाहर की तरफ एक ही बिंदु दिखाई दे रहा है, कौन सा है, क्यू।
कौन सा है? क्यू। अब ये देखो, एक तिर्यकखंड, तिर्यकखंड और वृत्तखंड में अंतर ये होता है, तिर्यकखंड वो होता है त्रिज्या के द्वारा जो बनाया गया जो वृत्त, जो खंड हिस्सा होता है ना वृत्त का, उसे तिर्यकखंड कहते हैं। अब ये देखो, ओ से लेकर ए एक त्रिज्या है, ओ से लेकर एक बी त्रिज्या है, जो इसके द्वारा जो बनाया गया है ना उसको क्या कहते हैं? तिर्यकखंड कहते हैं। अब ये कौन कौन सा है, उसका नाम है AOC, A O और सी, ए और सी नहीं है, ये बी है, सॉरी ये क्या है, बी आएगा यहाँ पर। अब ये देखो, एक तिर्यकखंड हो गया, एक वृत्तखंड की बात कर रहा है। <clears throat> वृत्तखंड ये होता है कि वृत्त का जो एक हिस्सा होता है ना, खंड होता है, उसको कहेंगे। अब ये देखो, बात करें एक वृत्तखंड की, वृत्त है ना, वृत्त के जो ये बनाया गया था ना वृत्त, इसके किसी भी भाग में कोई खंड हो ना हिस्सा, उसको कहते हैं। एक क्या है, एक ई और डी क्या है, एक वृत्तखंड। ये देखो ये वाला, इस पूरे को कहेंगे ED। कौन सा है? ED। ठीक है, ये हमारा प्रश्न नंबर 1 पूरा हुआ। तो प्रश्न नंबर 2 क्या कहता है? प्रश्न नंबर 2 ये कहता है क्या वृत्त का प्रत्येक व्यास उसकी एक जीवा भी होती है। अब ये देखो, कोई वृत्त है, वृत्त है, अब और बात की जाए व्यास की, व्यास सबसे बड़ी जीवा होती है, हमेशा ध्यान रखना, व्यास होती है ना, ये व्यास है, क्या है, क्या है, ये एक व्यास है। व्यास हमेशा ध्यान रखना सबसे बड़ी क्या होती है, एक जीवा होती है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि हाँ, हाँ क्या वृत्त का प्रत्येक व्यास उसकी एक जीवा, हाँ तो व्यास क्या होती है, व्यास व्यास वृत्त की एक जीवा होती है। बात की जाए जीवा की, साथ साथ सबसे बड़ी जीवा भी होती है, जीवा होती है। लेकिन ये देखो, बात की जाए प्रश्न नंबर 2 की, दूसरे के बी की, तो क्या वृत्त की प्रत्येक जीवा उसका एक व्यास होती है। अब ये देखो, ये व्यास हो गई ना, व्यास की तो खासियत अब ये है कि मध्य बिंदु यानी कि केंद्र से गुजरती हुई जाती है। लेकिन बात की जाए इसकी, ये जीवा है, हमेशा ध्यान रखना ये क्या है, जीवा। लेकिन कोई भी जीवा व्यास नहीं हो सकती, लेकिन व्यास जीवा हो सकती है। तो क्या वृत्त की प्रत्येक की बात कर रहा है, अब मान लो इसको मैं जीवा मानूं, ये तो व्यास हो जाएगी, लेकिन ये वाली जीवा व्यास नहीं होगी। लेकिन प्रत्येक दे दिया ना यहाँ पर, देखो प्रत्येक, तो यहाँ पर हो जाएगा नहीं नहीं, यानी कि प्रत्येक जीवा क्या नहीं होती है, उसका व्यास नहीं होती है।
नहीं होती है। अब ये देखो प्रश्न नंबर होती है। अब बात की जाए देखो प्रश्न नंबर 3 की, कोई वृत्त खींचिए और निम्न को अंकित कीजिए। अब ये देखो कोई वृत्त बनाना, उसका केंद्र, एक वृत्त बना लिया यहाँ पर अपने मनपसंद से। अब देखो ये छोटा बना है लेकिन यहाँ पर बड़ा बना देता हूँ मैं, यहाँ पर ये देखो बड़ा बना दो। अब ये देखो ये बड़ा बना दिया। वो क्या कह रहा है, उसका एक केंद्र, केंद्र बना दिया और केंद्र बनाकर उसको किससे डिनोट कर दिया, ओ से। तो उसका केंद्र क्या हो गया, ओ। केवल इतना ही लिखना। अब ये देखो एक त्रिज्या वृत्त से परिधि तक की जो दूरी होती है ना उसे क्या कहते हैं, जीवा, वो त्रिज्या कहते हैं, सॉरी त्रिज्या कहते हैं। तो एक त्रिज्या कौन सी की, ओ से लेकर ए, तो एक त्रिज्या कौन सी हो गई, ओ और ए। लेकिन बात की जाए एक व्यास की, तो व्यास देखो ये वाला, और यहाँ पर नाम अंकित कर दो, सी कर दो यहाँ पर। तो यहाँ पर कौन सा हो गया व्यास, कौन सा हो गया, ए से लेकर सी, तो यहाँ पर हो गया ए सी। एक त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड का अर्थ होता है त्रिज्या के द्वारा जो बनाया गया जो खंड होता है। अब ये देखो त्रिज्या खींची हुई थी, एक और खींच दी और यहाँ पर नाम दे दिया कौन सा, बी। जो ये वाला हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, ये वाला जो ये वाला हिस्सा होता है ना, ये वाला, यह त्रिज्यखंड कहलाता है। हमेशा ध्यान रखना जो दो त्रिज्याओं से जो बना हुआ जो खंड होता है ना उसे क्या कहते हैं, त्रिज्यखंड। तो कौन सा हो गया, ये हो गया ए ओ और बी, ये वाला ए ओ और बी, ये वाला हिस्सा। अब ये देखो बात करूँ एक वृत्तखंड की, तो वृत्त पर जो भी खंड बनता है देखो ये बना दूँ यहाँ पर, और ये इसको नाम दे दूँ ई और एफ। जो ये वाला हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, ये क्या हो गया, वृत्तखंड हो गया। तो ये वृत्तखंड कौन सा है, ई एफ कर दे, ई और एफ। लेकिन बात की जाए किसी अभ्यंतर में स्थित कोई भी बिंदु, अभ्यंतर का अर्थ होता है कि अंदर की तरफ, मान लो अंदर की तरफ कोई भी बिंदु पी अंकित कर दूँ, तो अंदर की तरफ कौन सा बिंदु हो गया, पी हो गया। बहिर्भाग में जानते हो बाहर की तरफ कोई भी बिंदु कर दूँ, ऐसे कर दूँ पी क्यू आर कर दूँ, यहाँ पर देखो आर कर दिया, तो कौन सा बिंदु हो गया यहाँ पर, आर। ये तो आप सबको पता है। चाप क्या होता है कि त्रिज्या के अंदर ये जो वृत्त होता है ना, वृत्त के अंदर त्रिज्या के द्वारा जो खींचा जाता है, जैसे ये है और यहाँ पर मैं कोई चाप खींच दूँ, यहाँ पर ये वाला चाप, इस त्रिज्या के द्वारा जो हिस्सा खींच दो ना, यहाँ ए से लेकर जो बी हिस्सा होता है ना, ये चाप होता है, और जिसको एल के द्वारा डिनोट किया जाता है चाप को। लेकिन आपके इस कोर्स में है नहीं। लेकिन यहाँ पर कौन सा चाप हो गया, ये ए और बी। कैसे, जैसे मान लो त्रिज्या है ना 2 सेमी मान लिया मैंने, यहाँ कितना सेमी माना, 2 सेमी माना, मान लिया 2 सेमी से प्रकार लिया और प्रकार लेने के बाद यहाँ पर अंकित किया और अंकित करने के बाद ऐसे जो चाप खींचता है ना, तो जो दूरी हो गई ए से लेकर बी फिक्स होती है। मान लो पूरी करूँ तो ये तो पूरी परिधि हो जाएगी, लेकिन ये हिस्सा जो परिधि का कोई खंड होता है, हिस्सा होता है, उसे क्या कहते हैं, चाप। ये हमारा प्रश्न नंबर 3 यहाँ पर पूरा होता है। प्रश्न नंबर 4 क्या कहता है, जो सत्य है, सत्य कथन को बताना है। यहाँ पर जो दो कथन दिए हुए हैं ना, उन कथनों को पढ़ना है, समझना है और उसके बाद में इनको बताना है। वृत्त के दो व्यास अवश्य ही प्रतिच्छेद करेंगे। अब ये देखो, वृत्त के दो व्यास है ना, व्यास क्या प्रतिच्छेद करेंगे तो हमेशा करेंगे। ये कौन सा कथन है, सत्य कथन। कैसे है सत्य कथन? अब ये देखो, ये वृत्त हो गया, वृत्त पर जो केंद्र से होता हुआ व्यास जाता है, मान लो एक व्यास ये बना दिया, ए से लेकर ओ है और एक बी बना दिया। मान लो दूसरा बनाऊंगा तो केंद्र से होता हुआ ही जाएगा दूसरा भी, तो सी और डी नाम दे दिया। तो ये प्रतिच्छेद कर रहे हैं कहाँ पर, ओ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। तो ये कौन सा कथन हो गया, सत्य कथन हो गया। अब ये देखो, वृत्त का केंद्र सदैव उसके अभ्यंतर में स्थित होता है। हाँ, अभ्यंतर में केंद्र है ना, अभ्यंतर में होगा, अंदर, अभ्यंतर का अर्थ होता है अंदर की तरफ, वृत्त के अंदर की तरफ। तो ये कौन सा कथन हो गया, सत्य कथन। कौन सा कथन हो गया, सत्य कथन। इसी प्रकार ये हमारी यहीं पर हमारी ये प्रश्नावली पूरी होती है प्रश्न नंबर 4 के साथ। और यदि आपको ना इसी प्रकार को कोई सवाल दे देता है ना, तो उनको आप आसानी से इजीली से कर सकोगे।